तो हम बात कर रहे हैं types of self pollination के बारे में, और मैंने आपको बताया कि on the basis of source of pollen pollination को दो मेन टाइप्स में हम क्लासिफाई कर सकते हैं। और सबसे पहले हम लोगों ने बात किया था about self pollination. Self pollination तो सबसे पहले हम लोग पढ़ रहे हैं self pollination. self pollination एक बार फिर से मैं आपको बता दे रहा हूं कि कम से कम self pollination में क्या सेम होना चाहिए, प्लांट सेम होना चाहिए। self pollination में क्या सेम होना चाहिए, प्लांट सेम होना चाहिए। एक ही प्लांट के एक ही फ्लावर के बीच में पॉलन का ट्रांसफर होगा तब भी self pollination है, और सेम प्लांट में दो डिफरेंट फ्लावर्स के बीच में अगर पॉलन का ट्रांसफर होगा तब भी pollination क्या है, सेल्फ। जेनेटिकली दोनों क्या है, self pollination है। बाद में हम लोग इसको डिटेल में बात करेंगे कि एक को autogamy एक को geitonogamy बोलते हैं। दोनों जेनेटिकली self pollination है, लेकिन autogamy जो है वो जेनेटिकली फंक्शनली दोनों self pollination है, लेकिन हम geitonogamy को फंक्शनली cross pollination बोल देते हैं। वो हम लोग डिटेल डिस्कशन करेंगे किसी दूसरे वीडियो में, लेकिन अभी सिर्फ हम ये समझ रहे हैं कि pollination को हम self pollination तब बोल सकते हैं जब कम से कम प्लांट क्या हो, सेम हो। फ्लावर डिफरेंट हो सकते हैं लेकिन वो एक ही प्लांट के हो, तब हम pollination को क्या बोलेंगे, self pollination. Same plant same flower, same plant different flower, दोनों ही कंडीशन जेनेटिकली self pollination को रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये हो गया self pollination. अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं यहाँ पे हम बात कर रहे हैं self pollination में कि एग्जाम्पल क्या क्या होंगे। पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि या तो बाइसेक्सुअल फ्लावर हो, और अगर फ्लावर यूनिसेक्सुअल हो तो प्लांट क्या होना चाहिए, कम से कम मोनोइसियस होना चाहिए। तब इन दोनों में ही टेंडेंसी किसकी ज्यादा होगी, self pollination की। हालांकि हम इसमें cross pollination भी करा सकते हैं, डिजायरेबल cross pollination या फिर नेचुरल स्ट्रेटजी भी होती है। यही हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि जो self pollination है बाइसेक्सुअल फ्लावर या मोनोइसियस प्लांट में, self pollination को इंश्योर करने के लिए कि सिर्फ सिर्फ pollination ही हो, क्या क्या मैकेनिज्म हो सकती हैं, क्या क्या स्ट्रेटजीज हो सकती हैं जिससे कि pollination सेल्फ हो, यानी कि self pollination ही हो किसी एक बाइसेक्सुअल फ्लावर या मोनोइसियस प्लांट में। इसके लिए क्या क्या स्ट्रेटजी नेचर अपना सकती है या फिर क्या क्या चेंजेस प्लांट अपने अंदर डेवलप कर सकते हैं, उस टॉपिक के लिए हम लोग बात कर रहे हैं इस वीडियो में। यानी कि मैं बात कर रहा हूं आपसे, इसको मैं हटा रहा हूं, मैं आपसे बात कर रहा हूं मैकेनिज्म to ensure self pollination. Self pollination को इंश्योर करने के लिए क्या क्या मैकेनिज्म हो सकती हैं, क्या क्या स्ट्रेटजीज हो सकती हैं कि pollination जो है वो कौन सा वाला हो, self pollination हो। तो वन बाय वन मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसे याद रख सकते हैं बहुत आसानी से। सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ जो अभी तक हम लोग पढ़ चुके हैं, that is bisexuality. Flower क्या होना चाहिए, बाइसेक्सुअल होना चाहिए। तो बाइसेक्सुअलिटी एक स्ट्रेटजी या मैकेनिज्म है just to ensure the self pollination. Bisexual का मतलब हो गया कि ऐसा फ्लावर जिसमें female and male sex organ दोनों एक ही फ्लावर में प्रेजेंट हो। तो male and female, male and female sex organ अगर एक ही फ्लावर में प्रेजेंट है तो ऐसे फ्लावर को हम लोग बोलेंगे बाइसेक्सुअल फ्लावर, कंडीशन को बोलेंगे बाइसेक्सुअलिटी। बहुत कॉमन, बहुत फेमस एग्जांपल है, इसके लिए मुझे याद रखना है। एक तो गार्डन पी जिसको हम पाइजम सटाइवम या सिंपली पी बोल सकते हैं, मेंडल ने जिसपे अपना वर्क परफॉर्म किया था। और एनसीईआरटी का एक दूसरा एग्जाम्पल है फर्स्ट चैप्टर में, इसको भी हम याद रख सकते हैं, जैसे कि स्वीट पोटैटो। तो दोनों एनसीईआरटी के एग्जांपल है, कम से कम हमको याद रखना है। यहाँ पे बाइसेक्सुअलिटी देखने को मिलेगी, ऐसे फ्लावर होंगे इन प्लांट्स के जिससे male and female sex organ दोनों होंगे, इसमें चांस टू self pollination क्या होगा, ज्यादा होगा, चांस ऑफ self pollination क्या होगा, ज्यादा होगा। दूसरी कंडीशन ये है कि कंडीशन क्या होनी चाहिए यहाँ पे, अभी मैंने आपको बताया कि मोनोइसियस कंडीशन भी इंश्योर करेगा किसको, self pollination को। तो मोनोइसियस कंडीशन में भी चांस किसका ज्यादा होगा, self pollination का ज्यादा होगा। यानी कि यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ जिसमें फीमेल फ्लावर्स यानी कि pistillate flowers and male flowers यानी कि स्टेमिनेट फ्लावर्स दोनों एक ही प्लांट में प्रेजेंट है, तो ऐसे प्लांट को मैं बोलूंगा मोनोइसियस प्लांट और कंडीशन को मैं बोल रहा हूँ मोनोइसियस कंडीशन। एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, जैसे कि कुकुरबिटा, जितने भी कुकुरबिट्स होते हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था, जैसे कद्दू हो गया, कुकुम्बर्स हो गए, खीरा वगैरह, मेलन हो गए जैसे वाटरमेलन वगैरह, तो ये सब किसमें आते हैं, कुकुरबिटेसी फैमिली के मेंबर हैं, इनको कुकुरबिट्स या कुकुरबिटा बोलते हैं। तो इनके जो प्लांट्स होते हैं वो मोनोएसियस प्लांट होते हैं। कैसे प्लांट होते हैं, मोनोएसियस प्लांट। तो इसमें self pollination की टेंडेंसी क्या होती है, ज्यादा होती है। दूसरी चीज, दूसरा इंपॉर्टेंट एग्जांपल हम यहाँ पे याद रख सकते हैं, एनसीईआरटी का एग्जांपल है, that is coconut. Coconut coconut में भी मोनोइसियस कंडीशन पाई जाती है। तीसरी मैकेनिज्म है strategy to ensure the self pollination. यहाँ पे हमको होमोगैमी देखने को मिलना चाहिए, होमोगैमस कंडीशन होनी चाहिए। होमोगैमी मतलब होमोगैमस कंडीशन, होमो मतलब सेम, एक जैसा, गैमी मतलब गैमस मतलब गैमीट, गैमीट में एक जैसी कंडीशन होनी चाहिए। एक जैसी कंडीशन से यहाँ पे मेरा मतलब ये है both male and female gamete should mature at the same time just to ensure the self pollination. हम ही हमने आपको बताया पहले वीडियो में कि बाइसेक्सुअलिटी होना ही सिर्फ एक कंडीशन नहीं है to ensure self pollination. Bisexual flower के होने के साथ साथ यहाँ पे production of male and female gamete में क्या होना चाहिए, साइमल्टेनियस होना चाहिए, यानी कि यहाँ पे एक ही टाइम पे मेल एंड फीमेल गैमीट बने, यानी कि होमोगैमस कंडीशन होनी चाहिए। कौन सी कंडीशन होनी चाहिए, होमोगैमस कंडीशन होनी चाहिए। होमोगैमस कंडीशन का मतलब ये है कि both male and female gamete should mature mature at at the same time. इसको मैं बोल रहा हूं होमोगैमी, इसको मैं बोल रहा हूं होमोगैमी। एग्जाम्पल्स हमको याद रखने हैं, जैसे कि सनफ्लावर। सनफ्लावर में वैसे तो होता cross pollination है, टेंडेंसी cross pollination की ज़्यादा होती है, लेकिन self pollination भी हो सकता है किसमें, सनफ्लावर में। मैंने आपको बताया कि सनफ्लावर में cross pollination की टेंडेंसी ज़्यादा होगी, लेकिन self pollination भी हो सकता है किसमें, किसमें, सनफ्लावर में। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लांट का नाम हमको याद रखना है, that is Vinca और we can say Catharanthus, Catharanthus. तो ये फ्लावर हो गया, दूसरा प्लांट हो गया जिसमें क्या होगा, self pollination होगा, यानी कि साइमल्टेनियस मैचुरेशन होगा मेल एंड फीमेल गैमीट का। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लांट मिराबिलिस जलापा, या फिर इसको हम लोग और क्या बोलते हैं, four o'clock plant, four o'clock plant. तो सनफ्लावर, विंका या कैथरांथस और मिराबिलिस जलापा या फोर ओ क्लॉक प्लांट में हमको साइमल्टेनियस प्रोडक्शन दिखाई देता है, मैचुरेशन दिखाई देता है in their both and male and female gamete. Male and female gamete दोनों एट अ टाइम क्या होते हैं, मैच्योर होते हैं। तो यहाँ पे मैं एक थोड़ा सा आपको बात बता देता हूँ, जैसे अगर मैं सनफ्लावर की बात कर रहा हूँ तो सनफ्लावर में जैसे ये मान लीजिए क्या हो गया, इसका फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट हो गया, यानी कि गाइनोसियम यानी पिस्टिल हो गया, और ये हो गया suppose male reproductive part versatile filament along with bilobed anther. तो जब सनफ्लावर में जब सनफ्लावर का जो फ्लावर है वो मैच्योर होता है तो इसका जो ये फिलामेंट है वो इस तरीके से बेंड हो जाता है। जितने भी स्टेमन होंगे इनके फिलामेंट इस तरीके से इस तरीके से बेंड हो जाएंगे, यानी कि कर्व हो जाएंगे, रोटेट हो जाएंगे।
इस वजह से, इसलिए कि यहाँ पे जो पॉलन ग्रेन्स डेवलप हो रहे हैं, जो पॉलन ग्रेन्स डेवलप हो रहे हैं, जब ये एंथर रैप्चर होगा आफ्टर डिहाइड्रेशन, तो ये पॉलन ग्रेन्स इसी फ्लावर के स्टिग्मा पे जाकर के लैंड करें, तो ऐसे pollination को हम क्या बोलेंगे, self pollination बोलेंगे। तो सनफ्लावर ये एक स्ट्रेटजी डेवलप करता है, एडेप्टेबिलिटी है, ये एक चेंज है अपने अंदर कि इसका जो वर्सेटाइल फिलामेंट है ये घूम जाता है, ये कवर कर लेता है किसको, स्टिग्मा को ऊपर से, ताकि एक भी पॉलन ग्रेन अगर रिलीज हो तो वो फॉर श्योर लैंड करे on the stigma of the same flower. तो हम क्या बोलेंगे इसको, self pollination बोलेंगे। तो एक स्ट्रेटजी हो गई किसके, सनफ्लावर की। इसी तरीके से अगर हम बात करें कैथरेंथस की या विंका की, तो इसमें होता क्या है कि फ्लावर का जब मैचुरेशन होता है तो इस बेंडिंग, यानी कि इसमें जो फिलामेंट है सनफ्लावर की तरह ये तो बेंड करता है, ये घूम तो जाता ही है, लेकिन इसके साथ साथ ये जो इसका फीमेल रिसेप्टिव सरफेस है, यानी जो स्टिग्मा है, ये भी इस तरीके से ब्रॉड हो जाती है, खूब ढेर सारा इस तरीके से फैल जाएगी ताकि इसका सरफेस एरिया बढ़ सके। तो यानी कि जब फ्लावर मैच्योर होने लगता है विंका या कैथरेंथस का, तो जो प्लेट लाइक स्ट्रक्चर है, लैंडिंग प्लेटफॉर्म है जिसपे लैंड करते हैं pollen grains at the time of pollination, that is stigma, वो ब्रॉड हो जाएगी, बहुत फैल जाएगी, सरफेस एरिया अपना इनॉर्मसली इंक्रीज कर लेगी, ताकि एक भी पॉलन ग्रेन रिलीज हो फ्रॉम the anther तो वो लैंड करे on the stigma of the same flower, just to ensure the chance of self pollination. तो स्ट्रेटजी एडेप्टेबिलिटी है, चेंज है, फ्लावर अपने अपने अंदर इसी चेंज को डेवलप करते हैं self pollination को इंड्यूस करने के लिए, इंश्योर करने के लिए। अगर ऐसी स्ट्रेटजी है, नेचर एक तरफ self pollination को अवॉइड भी कर रही है, रोक भी रही है अलग अलग टाइम पे मैच्योर करके मेल एंड फीमेल गैमीट को, एक तरफ ऐसी स्ट्रेटजी भी ले रहे हैं प्लांट्स या फ्लावर जो इंश्योर कर रहे हैं self pollination को। यानी कि अगर डिसएडवांटेज है self pollination का, तो कहीं ना कहीं किसी सेट ऑफ कंडीशन में इसका एडवांटेज भी है, तो इसको हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। अगर प्लांट इतना एफर्ट कर रहे हैं, इतना चेंज अपने अंदर डेवलप कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं self pollination भी क्या है, एडवांटेजियस है, जो हम लोग इसके अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो तीन मेन मैकेनिज्म या स्ट्रेटजी मैंने आपको बताया जिसमें क्या होगा, self pollination को इंड्यूस किया जाएगा या इंश्योर किया जाएगा। अब मैं आ रहा हूँ चौथे मैकेनिज्म पे, फोर्थ मैकेनिज्म पे, to ensure the chance of self pollination, which would be cleistogamy. इसको मैं बोल रहा हूँ क्लिस्टोगैमी। क्लिस्टो का मतलब होता है क्लोज्ड, क्लिस्टोगैमी। तो क्लिस्टोगैमी टर्म समझने से पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ कि फ्लावर्स जो है वो दो तरीके के होते हैं।
फ्लावर्स दो तरीके के होते हैं। फ्लावर के बनने की प्रोसेस को एंथेसिस बोलते हैं, study of morphology of flower को एंथोलॉजी बोलते हैं। एंथेसिस का मतलब है कलियों का चटकना, जो कली फट जाती है, यानी कि जो पहले तो बड स्टेज में कली जब होता है फ्लावर में, बड स्टेज होता है तो non reproductive floral whorls reproductive floral whorls को कवर किए रहते हैं। मैंने आपको बताया था कि जो green colour leaf like structure होगा, सेपल जिसको हम कैलिक्स बोलेंगे ऑर्गेनाइजेशन को, वो नॉन रिप्रोडक्टिव पार्ट है, वो रिप्रोडक्टिव पार्ट को रिप्रोडक्टिव फ्लोरल होल्स को प्रोटेक्ट किए रहता है, यानी कवर किए रहता है बड स्टेज में। धीरे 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 प्लांट के डेवलपमेंट स्टेज में क्या होता है, कली फट जाती है और जो रिप्रोडक्टिव फ्लोरल होल्स हैं वो एक्सपोज हो जाते हैं इन्वायरमेंट में, यानी कि एंथर, पिस्टिल वगैरह, और इवन दो यहाँ पे जो कोरोला है, पेटल है जो, वो भी एक्सपोज हो जाएगा। एक फ्लावर बहुत बेहतरीन कलर देने लगेगा या फ्रेगनेंस प्रोड्यूस करने लगेगा। ओवरऑल मैं ये कह रहा हूँ जैसे कि हिबिस्कस हो गया, मैरीगोल्ड हो गया, लोटस हो गया ना, रोज हो गया, तो ये सब फ्लावर आपको देखें दिखते होंगे बहुत अच्छी तरीके से खिलते हैं एक पर्टिकुलर टाइम पे, खूबसूरत तरीके से। तो ऐसे फ्लावर जो ओपन होते हैं अपने डेवलपमेंट स्टेज में, मैं ऐसे फ्लावर को बोल रहा हूँ chasmogamous फ्लावर। जो फ्लावर ओपन होते हैं कभी ना कभी, जो फ्लावर ओपन होते हैं कभी ना कभी, उनको मैं बोल रहा हूँ chasmogamous flower, chasmogamous flower. But there are some other flowers as well which do not open at all, जो कभी भी ओपन नहीं होते हैं। एंड ऐसे फ्लावर जो कभी किसी भी कंडीशन में, किसी भी टाइम में, किसी भी डेवलपमेंट स्टेज में ओपन ही नहीं होंगे, ऐसे फ्लावर को मैं बोल रहा हूं क्लिस्टो क्लिस्टोगैमस फ्लावर। तो दो तरीके का फ्लावर हमने आपको बताया, जो फ्लावर ओपन होंगे किसी न किसी स्टेज में, तो ओपन फ्लावर है हमारे पास, जिसको हम chasmogamous फ्लावर बोल रहे हैं। और ऐसे फ्लावर्स जो कभी नहीं ओपन होंगे, which do not open at all, जो कभी नहीं ओपन होंगे, इनको हम बोलेंगे क्लिस्टोगैमस फ्लावर, इनको हम बोलेंगे क्लिस्टोगैमस फ्लावर। तो फ्लावर जो ओपन होंगे वो chasmogamous, and flower which do not open at all, जो कभी नहीं ओपन होंगे, उनको हम लोग बोल रहे हैं क्लिस्टोगैमस फ्लावर, क्लिस्टोगैमस फ्लावर। और क्लिस्टोगैमस फ्लावर जो है, इसका मतलब ये है कि सपोज सपोज ये है फीमेल रिसेप्टिव सरफेस, उसके नीचे ये स्टाइल एंड बेसल पार्ट, इसको हम बोल रहे हैं ओवरी, और यहाँ पे मान लीजिए ये है एंथर, कई सारे स्टेमन है और एंथर है। और सपोज ये आप मान के चलिए कि ये दोनों रिप्रोडक्टिव फ्लोरल होल्स इस तरीके से बंद रहते हैं हमेशा, इस तरीके से हमेशा क्या रहते हैं, बंद रहते हैं। तो अगर ये हमेशा बंद रहेंगे तो यहाँ पे पॉलन ग्रेन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, मेल गैमीट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, और यहाँ पे प्रेजेंट है फीमेल गैमीट, यहाँ पे प्रेजेंट है फीमेल गैमीट। तो अगर फ्लावर हमेशा एट एनी स्टेज बंद रहेंगे ये male and female sex organ, तो आप समझ सकते हैं कि मेल सेक्स ऑर्गन से मेल गैमीट चाहे जब रिलीज होगा वो उसी फ्लावर के अंदर ही रह जाएगा, क्योंकि फ्लावर क्या है, बंद है। और अगर गैमीट या गैमीटोफाइट, मेल गैमीटोफाइट उसी फ्लावर में रह गया तो चाहे जब रिलीज होगा उसी फ्लावर के अंदर रहेगा। और अगर वो वायबल पीरियड में है तो अगर उस टाइम पे फीमेल क्या है, रिसेप्टिव है, जो कि हर कंडीशन में हो ही जाता है, तब उस पर जाकर के स्टिग्मा पे लैंड करेगा और self pollination हो जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर फ्लावर में ये जो सेक्स ऑर्गन्स है, male and female sex organ, ये कवर्ड हैं एट एनी टाइम, तो यहाँ पे जो पॉलन ग्रेन बनेगा वो इसी स्टिग्मा पे लैंड करेगा। ये फ्लावर का जो पॉलन ग्रेन है वो इसी स्टिग्मा पे क्या करेगा, लैंड करेगा, और इस pollination को मैं बोलूंगा self pollination, self pollination. तो क्लिस्टोगैमी जो है, क्लिस्टोगैमस कंडीशन जो है, this is an absolute mechanism to ensure self pollination. Cleistogamous flower में क्लिस्टोगैमी जहां पे पाई जाएगी, क्लिस्टोगैमस फ्लावर जो हमेशा बंद रहेंगे उसमें सिर्फ और सिर्फ self pollination होगा। There is no chance of cross pollination. यहाँ पे cross pollination की कोई प्रोबेबिलिटी नहीं बनती, कोई चांस नहीं बनता है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, self pollination होगा। तो cleistogamy is an absolute mechanism to ensure self pollination. यहाँ पे self pollination ही होगा। और तो और एक और इंपॉर्टेंट बात आप समझिए कि यहाँ पे किसी भी तरीके के एजेंट या एजेंसी या पॉलिनेटर की जरूरत तो है ही नहीं, क्योंकि एक लिमिटेड एरिया है, स्पेस है, उसी में पॉलन ग्रेन घूम रहा है, तो कभी ना कभी तो कम से कम एक तो आ ही जाएगा स्टिग्मा पे। तो क्लिस्टोगैमी जो है एब्सोल्यूट मैकेनिज्म है to ensure self pollination and they do not require any kind of pollinators और पॉलिनेटिंग एजेंसीज। ये किसी भी तरीके के पॉलिनेटर्स या पॉलिनेटिंग एजेंसीज की जरूरत नहीं समझते हैं, यानी कि यहाँ पे बिल्कुल भी पॉलिनेटर्स या पॉलिनेटिंग एजेंसी की जरूरत ही नहीं है, जरूरत ही नहीं है। और बावजूद उसके यहाँ पे pollination होगा ही होगा फॉर श्योर। यहाँ पे pollination होगा ही होगा क्योंकि लिमिटेड स्पेस है, पॉलन ग्रेन आएंगे ही आएंगे कम से कम एक ना एक इस पे स्टिग्मा पे। तो तीन इंपॉर्टेंट बातें हमने आपको बताई क्लिस्टोगैमी से रिलेटेड। एक तो cleistogamous flowers are those flowers which do not open at all, जो कभी ओपन नहीं होते हैं। और दूसरी कंडीशन हमने आपको बताया कि cleistogamy is an absolute mechanism to ensure the self pollination. Cleistogamy में सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, self pollination होगा, cross pollination की बिल्कुल भी टेंडेंसी नहीं होगी इसमें। और मैंने आपको बताया कि they do not require any kind of pollinating agency और पॉलिनेटर, ये कभी भी पॉलिनेटिंग एजेंसी या पॉलिनेटर की जरूरत नहीं समझते हैं। बावजूद इसमें pollination हो करके रहेगा। और pollination जरूरी क्यों है, कार्ल रिटर ने बताया कि pollination is an essential process for the seedling और प्रोडक्शन ऑफ सीड, सीडलिंग और प्रोडक्शन ऑफ सीड के लिए, क्योंकि pollination होगा तभी फर्टिलाइजेशन होगा, तभी जाइगोट बनेगा, तभी जाइगोट ट्रांसफॉर्म होगा एम्ब्रायो में, और उसी टाइम पे ओव्यूल ट्रांसफॉर्म होगा किसमें, सीड में। तो ओव्यूल सीड में कन्वर्ट हो इसके लिए जरूरी है जाइगोट एम्ब्रायो में कन्वर्ट हो, जाइगोट एम्ब्रायो में कन्वर्ट हो इसके लिए जरूरी है जाइगोट बने, और बनेगा कब, फर्टिलाइजेशन पे, क्योंकि fertilization result into the formation of zygote, और फर्टिलाइजेशन होगा मेल एंड फीमेल गैमीट का, और मेल एंड फीमेल गैमीट का फ्यूजन या फर्टिलाइजेशन जो है वो तब होगा जब मेल एंड फीमेल गैमीट आपस में फिजिकल कॉन्टैक्ट में आएंगे, यानी कि मेल गैमीट का ट्रांसफर हो at least up to female receptive surface. तो pollination यहाँ पे क्लिस्टोगैमस फ्लावर में होकर के रहेगा, होगा ही होगा, क्योंकि लिमिटेड स्पेस है। अगर pollination होगा तो यहाँ पे फर्टिलाइजेशन के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं, और अगर फर्टिलाइजेशन होगा तो जाइगोट बनेगा, और जाइगोट बनेगा तो एम्ब्रायो में कन्वर्ट होगा, और ओव्यूल उस टाइम पे सीड में कन्वर्ट होगा। तो in case of cleistogamous flower there are some assured seed जो बनेंगे ही बनेंगे। तो एश्योर्ड सीड प्रोडक्शन होता है क्लिस्टोगैमस में। तो क्लिस्टोगैमी जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट एडाप्टेबिलिटी हो गई, बहुत इंपॉर्टेंट अरेंजमेंट या मैकेनिज्म हो गया किसी एक फ्लावर का अपना खुद का, जिसमें सिर्फ self pollination होगा, किसी भी पॉलिनेटर की जरूरत नहीं है, pollination होगा ही होगा, चांस ऑफ pollination ज्यादा होगा यहाँ पे, और चांस ऑफ फर्टिलाइजेशन ज्यादा होगा, और यहाँ पे एश्योर्ड सीड बनेंगे, सीड बनेंगे ही बनेंगे। तो बहुत ज्यादा जरूरी इसलिए हो गया है क्योंकि हमको just to obtain the next generation हमको एटलीस्ट एक सीड तो चाहिए। तो क्लिस्टोगैमस फ्लावर में अश्योर्ड सीड बनते हैं, यानी कि सीड बनेंगे ही बनेंगे क्योंकि फर्टिलाइजेशन होगा ही होगा, क्योंकि pollination होगा ही होगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई। फिर इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन से ऐसे प्लांट या फ्लावर्स हो सकते हैं जिसमें जिसमें क्लिस्टोगैमी पाई जाती है, या फिर कौन कौन से ऐसे प्लांट हो सकते हैं जिसमें क्लिस्टोगैमस फ्लावर प्रेजेंट होंगे, जिसमें क्लिस्टोगैमस फ्लावर प्रेजेंट होंगे। क्लिस्टोगैमस फ्लावर आपको देखने को मिलेगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लांट का मैं नाम बता रहा हूं, कॉमेलिना, कॉमेलिना बेंगालेंसिस इसको बोलते हैं। तो कॉमेलिना बेंगालेंसिस प्लांट का नाम एनसीईआरटी में गिवन है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स मैं आपको बता रहा हूं जो एनसीईआरटी में गिवन है, ये इसके नहीं है एग्जाम्पल मैं बता रहा हूं किसके, क्लिस्टोगैमस के। हालांकि अभी डिटेल में मैं बात कर रहा हूं कॉमेलिना के लिए, तो आपको समझ में आ जाएगा इस, ये जो टर्म मैंने लिखा है इसके लिए भी। और दूसरा एग्जाम्पल मैं यहाँ पे दे रहा हूं Viola, also called as common pansy, इसको मैं और क्या बोल रहा हूं, कॉमन पैंसी। एक तीसरा एग्जाम्पल हमको याद रखना है, ऑक्सैलिस। इन सभी प्लांट्स में क्लिस्टोगैमस फ्लावर प्रेजेंट होते हैं टू इंश्योर self pollination.
लेकिन ये जो कॉमेलिना बेंगालेंसिस प्लांट है ये बहुत स्पेशल प्लांट है, इसमें दोनों तरीके के फ्लावर्स प्रेजेंट होंगे, chasmogamous which will be open as well as cleistogamous flowers which do not open at all. दोनों तरीके के फ्लावर प्रेजेंट होंगे किसमें, कॉमेलिना बेंगालेंसिस में। तो ये भी एक तरीके का इवोल्यूशन है, एडॉप्टेबिलिटी है, just to ensure seedling, just to ensure the production of seed. Commelina अपने पास क्लिस्टोगैमस फ्लावर भी बियर करता है, ताकि अगर कैस्मोगैमस फ्लावर है तो वहां पे पॉलिनेटर्स की जरूरत पड़ेगी कि वहां पे cross pollination की टेंडेंसी ज्यादा होगी, ओपन होंगे, कहीं के पॉलन ग्रेन कहीं जा सकते हैं। लेकिन हो सकता है पॉलिनेटर ना विजिट करे, पॉलिनेटर्स ना विजिट करें फ्लावर पे, तो वहां पे pollination रुक जाएगा, सीड नहीं बन पाएगा, और सीड हमको नई जनरेशन ऑब्टेन करने के लिए चाहिए ही चाहिए। इस वजह से कॉमेलिना बेंगालेंसिस में एक बहुत स्पेशल क्या है, एडेप्टेशन है कि यहाँ पे just to ensure the seedling यहाँ पे cleistogamous flowers are also present, यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं जो इंश्योर करेंगे अश्योर्ड सीड फॉर्मेशन को, यानी कि क्लिस्टोगैमस में तो सीड बनेगा ही बनेगा। तो दोनों तरीके के फ्लावर प्रेजेंट होते हैं। आपके एनसीईआरटी में एग्जाम इसका विथ एग्जांपल विथ diagram दिया हुआ है, तो आप उसको बहुत अच्छे तरीके से देख सकते हैं। तो ये तीनों एग्जाम्पल किसके हैं, ये तीनों एग्जाम्पल किसके हैं, एनसीईआरटी के, जो हमको याद रखने हैं। एक आखिरी में मैं आपसे बात कर रहा हूं पांचवें स्पेशल मैकेनिज्म की to ensure self pollination, that is bud pollination. Bud pollination, तो आपको समझ में आ रहा है क्या कि बड का मतलब क्या है? बड स्टेज में फ्लावर जो है उसमें जो कैलिक्स है वो एसेंशियल यानी कि रिप्रोडक्टिव फ्लोरल वोल्स को कवर किए रहता है, यानी कि एंड्रोसियम और गाइनोसियम को बंद किए रहेगा, कवर किए रहेगा। और बड स्टेज में ही कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं, कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनके फ्लावर बड स्टेज में ही pollination कर लेते हैं, and such pollination will be bud pollination. तो अगर फ्लावर अभी बड स्टेज में है तो बंद ही रहेगा, ओपन बाद में होगा। लेकिन अगर बड स्टेज में ही pollination हो जाएगा तो कौन सा pollination होगा? एब्सोल्युटली self pollination होगा यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ बड pollination की। तो बड pollination में pollination हो जाएगा, pollination हो जाएगा बड स्टेज में ही, बड स्टेज में ही क्या हो जाएगा, pollination हो जाएगा। और ऐसा देखने को मिलता है राइस में, चावल, वीट में, गेहूं और पी प्लांट में। तो गेहूं, मटर और धान जो है उसमें देखने को मिलेगा हमको, राइस, वीट और पी में बड pollination होता है। ये बड स्टेज में ही फ्लावर में क्या हो जाता है, transfer of pollen grain from anther to the stigma of the carpel और पिस्टल।
तो ये पांच बहुत इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म्स हैं जो इंश्योर करेंगे self pollination की। तो mechanism to ensure self pollination हमने आपको बताया कि पांच बहुत इंपॉर्टेंट अरेंजमेंट प्लांट्स शो करते हैं जिनमें self pollination की टेंडेंसी ज्यादा होगी। Bisexuality, monoecious condition, homogamy, cleistogamous condition और बड pollination. इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर एक बार इसको बहुत अच्छी तरीके से रिवाइज करिए, फिर मैं आपको बताऊंगा कि self pollination को हम या प्लांट या नेचर इन पांच स्पेशल मैकेनिज्म या अरेंजमेंट के थ्रू इंश्योर कर रही है। तो ये जो पांच स्पेशल मैकेनिज्म हैं, ये जो पांच स्पेशल मैकेनिज्म्स हैं, ये self pollination को बढ़ावा दे रही हैं, यानी कि इंश्योर कर रही हैं। तो इतना तामझाम किया जा रहा है नेचर के द्वारा कि सिर्फ क्या हो, self pollination हो या self pollination की टेंडेंसी ज्यादा हो। और तो और क्लिस्टोगैमी कंडीशन इसीलिए प्रेजेंट है क्योंकि इसमें सिर्फ self pollination हो। तो यानी कि बहुत हम जोर दे रहे हैं किस पे, self pollination पे, कि प्लांट शो करें self pollination, यानी कि प्लांट में self pollination हो, इसलिए ये पूरा का पूरा तामझाम है जो हम पीछे लिखे हुए हैं। तो ये कह सकते हैं हम कि अगर इतना ज़्यादा स्ट्रेटजी अपना रहा है nature just to ensure self pollination, तो self pollination का कोई ना कोई एडवांटेज होगा, तभी तो नेचर इतना अरेंजमेंट कर रहा है, इतनी स्पेशल मैकेनिज्म डेवलप कर रहा है फ्लावर के अंदर, ताकि सिर्फ क्या हो सके, self pollination हो सके। तो जस्ट अगले वीडियो में हम इस मैकेनिज्म जो है इसको रिवाइज करते हुए मैं आपको ये बताऊंगा कि ये जो मैकेनिज्म है जो self pollination को इंश्योर कर रही है, ये क्यों कर रही है। इसका मतलब self pollination का कहीं ना कहीं क्या है, एडवांटेज है, और self pollination का क्या एडवांटेज है, क्या सिग्निफिकेंस है, इस बात को हम डिस्कस करेंगे जस्ट नेक्स्ट वीडियो में। तो इतना आप एक बार बहुत अच्छी तरीके से रिवाइज करिए, फिर मैं आपको बताऊंगा एडवांटेज, और अगर एडवांटेज है तो डिसएडवांटेज भी होंगे, उसको भी मैं अगली वीडियो में डिस्कस करूंगा।